Hello friends, welcome to CreativeSeemasLife. आज मैं ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसको आप breakfast में खा सकते हैं और evening snacks में भी आप इसको बना सकते हैं। ये समोसा कचौड़ी सब फेल हो जाएंगे इसके आगे, और बाहर से जो बच्चे मंगा मंगा के खाते हैं वो नहीं खाएंगे। आप घर में ही उनको इतना अच्छा बना के दे सकते हैं। तो देर नहीं करते हैं, आपको बताना शुरू करते हैं कि कैसे बनाना है। और उससे पहले मैं बताऊंगी फिलिंग, इसकी फिलिंग कैसे बनानी है। इसकी जो फिलिंग हम बनाएंगे ना, वो फिलिंग आप लंच बॉक्स रेसिपी में सब्जी की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या बच्चों को लंच बॉक्स में सब्जी देनी हो तो वो आप उसकी तरह से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये सबसे पहले हम बना लेते हैं ये टेस्टी सी सब्जियों से भरी हुई फिलिंग। तो बच्चों के लिए हेल्दी बनाना आसान नहीं होता, तो कुछ ट्रिक करनी ही पड़ती है। तो चलिए बताते हैं कैसे करना है। आप सबसे पहले थोड़ा सा पनीर कट कर लीजिए और तीनों तरह की शिमला मिर्च कट कर लीजिए, प्याज, हरी मिर्च ऑप्शनल है, आप चाहें तो। तो ये तो नेसेसरी है ही, गाजर, पत्ता गोभी, ये कुछ कुछ सब्जियां। अब तेल गरम करके मैंने प्याज और सब्जियां, ये सब, ये सब्जियां इतनी अच्छी होती हैं, फाइबर से भरपूर होती हैं। और, अ, सबसे बड़ी बात है कि ये cooking टाइम ज़्यादा नहीं लेती। आप 2-3 मिनट में आप बना सकते हो। झटपट से लंच बॉक्स में डालनी है, कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो फटाफट कटिंग करो, इतना तेल गरम होगा, आपकी कटिंग हो जाएगी और फटाफट ये सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। तो ये देखो सारी सब्ज़ी मैंने 2 से 3 मिनट भून ली है और इसमें कुछ नहीं डाला है। मैंने डाला है ब्लैक पेपर और थोड़ा सा नमक, जिससे बच्चे आसानी से खा सकते हैं। और अगर आप तीखा बना रहे हैं तो आप अपने हिसाब से और मसाले ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। मैं इसको अभी एज ए फिलिंग यूज़ करूँगी, इसलिए बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डाल रही हूँ, तो बहुत तीखा हो जाएगा हमारा जो नाश्ता है, evening snacks है वो। अब इसको ढक के हम 2 से 3 मिनट पकाएंगे, थोड़ी सॉफ्ट हो जाए, थोड़ा सा इनका कलर चेंज हो जाए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरे रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आप तक टाइम टू टाइम पहुंच जाए।
अब दो से तीन मिनट पकाने के बाद मैंने इसमें कद्दूकस किया हुआ गाजर ऐड किया है। जैसे कि गाजर हम सलाद में भी खा लेते हैं, तो इसलिए मैंने इसे लास्ट में डाला है, क्योंकि इसको मैंने कद्दूकस करके किया है। बच्चे अक्सर नहीं खाते हैं जब बड़े बड़े जूलियन काट लेते हैं गाजर के, तो इसलिए। वैसे आपकी मर्ज़ी है, आप किसी और तरीके से यूज़ करें, वैसे कर लें। तो अब मैंने इसमें डाला है एक बड़ा चम्मच शेजवान सॉस और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसको हमें ऐसे कुक नहीं करना है, ये रेडी है लगभग। अब इसमें ऐड कर दूँगी मैं पनीर। पनीर को थोड़ा छो, छोटा ही छोटा काटा है मैंने, जिससे अच्छे से मिक्स हो जाए सारी सब्जियों के फ्लेवर हर पीस के। हमारी रेसिपी रेडी है। इसमें मैंने डाल दी है थोड़ी सी चीज़ मेयो को मिक्स करके पेस्ट, जिससे कि जब हम फिलिंग को अपने उसमें डालेंगे शीट में तो अच्छा सा टेस्ट आएगा चीज़ी। तो ये सबसे पहले हमारी ये फिलिंग रेडी है, या आप इसको कह सकते हैं कि सब्जी सब्जी भी कह सकते हैं, सब्जी ही है। और लंच बॉक्स में आप दे सकते हैं ऐसी झटपट वाली रेसिपी, तो आप टू इन वन यूज़ कर सकते हैं। मैं तो ऐसे अक्सर करती हूँ, हस्बैंड को लंच बॉक्स में डाल दिया और जो बची है तो बच्चों को स्नैक्स टाइप बना के दे दिया और उसमें फिल करके जो है यूज़ भी हो जाती है, बच्चे हेल्थी भी खा लेते हैं। मेरी रेसिपी अगर अच्छी लग रही है तो प्लीज़ शेयर कीजिए और लाइक कमेंट करना ना भूलें। अब मैंने लिया है एक कप दूध और इसमें एक कप डाला है मैंने ऑल पर्पस फ्लोर और इसमें दो कप के करीब डाला है मैंने कॉर्न फ्लावर और एक कप पानी डाल के अब पहले इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि गुठलियाँ या गांठें बिल्कुल ना रहें इसमें। तो आप इसकी मेज़रमेंट ध्यान रखिएगा। एक कप दूध है, एक कप पानी है, एक कप मैदा है और दो कप कॉर्नफ्लोर। अब जब अच्छे से ये मिक्स हो गया है, कोई गांठ नहीं है, उसके बाद हम दो कप दो कप पानी इसमें और ऐड कर देंगे और इसका पतला सा घोल बना लेंगे, क्योंकि इससे मुझे बनानी है शीट्स। जो मैं breakfast बना रही हूँ उसकी शीट्स बनेंगी इससे। तो ये पानी पानी जब हो गया है सारा, तो हमको अब तवा लेना है। वैसे ये नॉन स्टिक पे बनाएँगे तो आपकी शीट और पतली बनेगी और अच्छी बनेगी। मेरा ये पैन नॉन स्टिक नहीं है, लेकिन मैं इस पे ही बना लेती हूँ। ये हल्का सा गर्म कर लिया है मैंने, गैस को ऑफ़ कर दिया है। उसके बाद ये पतला पतला ऐसे फैला लेंगे।
अब इसके बाद गैस ऑन करेंगे और आ, कम आंच पे दो मिनट पकाएंगे। तो
ये शीट पकने के बाद अपने किनारे छोड़ देती है, तो इससे पता चल जाता है कि पक गई है। तो अब हम क्या करेंगे, कॉर्न स्टार्च फैला के या मैदा फैला के उसको आ, पलट लेंगे तवे पे से डायरेक्ट। तो ये ऐसी बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं बनी है, बहुत मोटी भी नहीं है, क्योंकि मेरा ये पैन नॉन स्टिक नहीं है। आप जब नॉन स्टिक पे बनाएंगे तो ये एकदम बहुत पतली पतली शीट बन जाएंगी। तो ऐसे ही मैं सारी बना लूँगी और उसके बाद फिर जो फिलिंग हमने रेडी की थी उसको हम, आप देखिए जैसे मैं फ़ोल्ड कर रही हूँ इस तरीके से आप फोल्ड करके इसका रोल बना लीजिए। ऐसे ही करके हम एक एक करके सारे रोल तैयार कर लेंगे पहले। आप मेरे चैनल पर cooking वीडियोस, इंटरटेनमेंट वीडियोस और मिनी ब्लॉग्स सब देख सकते हैं। तो अगर आप आ, मेरे चैनल पर आएंगे तो आपको हर तरह की वीडियोस देखने को मिलेंगी, पूजा पाठ से रिलेटेड भी मिलेंगी, सिंपल उपाय भी मिलेंगे। तो जो हाउसवाइफ होती हैं उनकी लाइफ जिस तरह की होती है उस तरह के सारे वीडियो मेरे चैनल पे आपको मिलेंगे। तो cooking के साथ साथ इंटरटेनमेंट भी पूरा रहेगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो अब मैंने ये घोल जो था थोड़ा सा बचा लिया था, उसी में मैंने कोट करके इनको गोल्डन फ्राई कर लिया है। और एक क्रिस्पी एंड टेस्टी breakfast कहिए, evening snacks कहिए, जो आपको अच्छा लगे वो हॉट हॉट सर्व कीजिए चटनी के साथ। इस गर्मा गर्म स्नैक्स को आप अपनी पसंद की चटनी के साथ सर्व कीजिए।